हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी है वैगन आर और ये गाड़ी पूरी खड़की हुई है, यानी कि पूरी आवाज़ है इसमें चारों तरफ से। ऐसा कहना है इसके मैकेनिक का, जब जहां हमने इसको टेस्ट कराया था। तो एक बार हम भी इसका टेस्ट ड्राइव लेते हैं। तो अभी मैं आ गया हूँ इसका टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। तो इसकी नॉइस वगैरह चेक करूंगा मैं, एक्चुअल में कितनी नॉइस है और क्यों उसने कह दिया कि पूरा सस्पेंशन होगा इसका और पूरी गाड़ी खड़की हुई है, पूरा काम होगा। तो क्या-क्या काम होगा इसमें वो सारा मैं आपको इस वीडियो में भी दिखाऊंगा और आप लोग सुन भी सकते हैं कि नॉइस कोशिश करता हूं मैं सुनाने की। तो एक बार ज़रा नॉइस सुनिए, फिर चलते हैं इसको खोलने के लिए। तो ये जो नॉइस सुनी आप लोगों ने, ये लेफ्ट साइड से भी है और राइट साइड से भी है, दोनों साइड से इसके नॉइस है। लेकिन नॉइस आ रही है इसका मतलब ये नहीं कि गाड़ी पूरी ख़त्म हो गई, बहुत काम मांग रही है, अब तो पूरा सस्पेंशन ही होगा, बीस पचास हज़ार रुपये हमको लगाने ही है, ऐसा कुछ होता नहीं है। मैं इस गाड़ी का आज पूरा काम करूंगा, पूरा खोल के दिखाऊंगा आपको एक्चुअल में इसके खराबी कहाँ थी और किस चीज़ की वजह से थी। तो चलिए एक बार इसको खोलते हैं। तो सबसे पहले काम जो मैंने किया वो किया गाड़ी को लिफ्ट, और लिफ्ट करने के बाद इसके व्हील दोनों साइड के निकाल दिए। और निकालने के बाद अब कुछ मैं टूल ले लेता हूँ, जिन टूल्स की मदद से इसके पार्ट्स को मैं खोलूंगा। पार्ट्स क्या है, बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ खोलने में इशू आता नहीं है अगर हम प्रॉपर तरीके से खोलें तो। मैं प्रॉपर तरीके से खोलने का तरीका भी आपको बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि आपको बताऊं कि आप भी उसको कर पाएँ। ऐसा कुछ नहीं है कि हम कर नहीं सकते हैं, बहुत ईजी रहता है। सबसे पहले डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे करूंगा मैं उन सभी बोल्ट्स पे जिसको मुझे खोलने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये गाड़ी का जो ये सस्पेंशन सिस्टम है पहली बार ही खुल रहा है और इसमें ऐसा कुछ काम पहले हुआ नहीं है। ये अभी अप्रॉक्स चली है गाड़ी, सेवेंटी थाउजेंड के अप्रॉक्स चली हुई है गाड़ी। तो इन सारे बोल्ट्स पे मैं स्प्रे करूँगा। थोड़ा सा रस्टिंग हो जाती है बोल्ट में और ऐसे उसको हम खोलें तो फिर टूटने का डर रहता है, बोल्ट को टूटेंगे और अननेसेसरी टाइम भी वेस्ट होता है। तो ये देखिए सारे मैंने स्प्रे करके और थोड़ी देर इसको छोड़ दिया और अब मैं इसको खोलना शुरू करूंगा। तो देखिए इसमें लॉक होता है बॉल जॉइंट्स के अंदर, ये लॉक मैंने हटाया, ये लॉक पिन है सिंपल और ये ओरिजिनल लगी हुई है। और इस लॉक को और सारे बोल्ट्स को सबको एक जगह पे रखना है, एक साइड के एक जगह पे, क्योंकि फिर क्या होता है ना लास्ट में लगाते समय फिर हमको मिस होता है कि ये बोल्ट नहीं है, ये बोल्ट कहाँ चला गया, और साफ जगह पे बोल्ट को रखना है। और देखिए ये बहुत ईजीली खोल दिया मैंने, इसमें कोई बहुत ज़्यादा मुझे जोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि देखिए इसके अंदर इसका ल्यूब्रिकेंट्स पहुंचा हुआ है, बहुत थिन रहता है डब्ल्यू डी फोर्टी। और फिर इसको आर्म को नीचे करूंगा मैं, क्योंकि ये बॉल जॉइंट इसमें थोड़ा सा फंसा होगा, थोड़ा सा मुझे जोर लगाना पड़ेगा, लेकिन उसको छोड़ के पहले मैं इन बोल्ट को लूज़ कर लेता हूँ। देखिए एक तो ये साइड का बोल्ट है और एक इसी तरह से दूसरी साइड में नीचे एक बोल्ट है। तो ये दोनों बोल्ट मैं लूज़ करूँगा।
ये वाला बोल्ट, इस वाले बोल्ट को भी लूज करना क्योंकि मैंने पहले ही स्प्रे करके रखा है इसके ऊपर की तरफ से भी। तो इसको भी एक बार लूज करके और फिर मैं सारे बोल्ट को खोलूंगा और इस आर्म को निकालूंगा। और ये जो बीच में लगा हुआ है यहाँ पे देखिए स्टीयरिंग रॉड एंड है, ये स्टीयरिंग रॉड एंड पे भी मैंने स्प्रे किया था, उसको भी बाहर निकालूंगा। स्टीयरिंग स्टीयरिंग एंड जो है इसमें भी प्रॉब्लम आती है, इस वजह से भी ये नॉइस आती है, कभी हम गाड़ी का स्टीयरिंग पूरा हिलने लगता है इसकी वजह से। अब देखिए ये सिंपल मैंने वो बोल्ट भी लूज़ कर दिया, उसको भी कर दिया और ये इसको मैंने नीचे से इसको निकाल देंगे क्योंकि ये लूज़ हो गया था, थोड़ी देर मैंने इसको भी छोड़ा था और फिर मैंने इसको ये यहाँ से निकाल दिया, इसको नीचे प्रेस किया और ये हब हमारा यहाँ से अलग हो गया। It means कि ये हब हमारा साइड कर देंगे और इसको अब हम बाहर निकालेंगे सिंपल ये बोल्ट को खोल के। ये मेन प्ले जो है वो इसमें ही है, जो नॉइस थी वो नॉइस इसमें थी और पूरा क्या खड़का हुआ था वो सारी चीज़ें भी मैं आपको दिखाऊंगा कि पूरा जो बोल देते हैं कि पूरा खड़का हुआ है, पूरा ख़त्म है। अरे एक चीज़ की नॉइस है तो वो ज़्यादा आएगी, ज़्यादा आएगी तो इसका मतलब ये नहीं कि सब कुछ ख़राब हो गया, पूरी गाड़ी ख़राब हो गई। पूरी गाड़ी ख़राब नहीं हुई है, कुछ भी नहीं हुआ है इसमें। जो हुआ है वो आपके सामने आएगा। अभी मैं एक एक करके सारी चीज़ें दिखाऊंगा कि क्या हुआ था और किसको, किसकी कंडीशन कितनी है। अभी देखिए बॉल जॉइंट मैंने निकाला, बॉल जॉइंट हार्ड है यहाँ पे, बॉल जॉइंट जो यहाँ से मैंने अलग किया ये थोड़ा हार्ड है, लेकिन इसका हुआ क्या है, इसका बूट में प्रॉब्लम है, बूट इसका कट चुका है। ये देखिए ये बोल्ट भी निकल गया और अब मैं चेंज करूँगा सॉकेट, सॉकेट चेंज करके नीचे वाला बोल्ट जो कि मैं लूज़ कर चुका था पहले ही, और इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा इस बोल्ट को। और देखिए ये करने के बाद इसके आर्म बाहर आ जाएगी। ऑलमोस्ट सस्पेंशन जो है वो यहीं तक है। इसके बाद जो बचता है वो शॉक अब्जॉर्बर। शॉकर इतनी जल्दी ख़राब होता नहीं है जितनी जल्दी लोग बता देते हैं कि शॉकर ख़राब हो गया। शॉकर में कोई लीक साइन नहीं है और ये पूरी आर्म अब बाहर आ गई है। अब देखिए ये है बॉल जॉइंट जो मैं बता रहा था आपको, बूट कटा हुआ दिख रहा है मुझे, और ये इसका असली डैमेज, ये देखिए ये पूरा डैमेज हो गया है, इसकी वजह से सबसे ज़्यादा नॉइज़ थी। इसको भी चेंज तो करना ही होगा क्योंकि ये बूट कट गया है, ग्रीस है इसके अंदर, ये देखिए ग्रीस दिख रहा है इसके अंदर, लुब्रिकेंट अभी भी दिख रहा है, लेकिन ये नॉइस नहीं कर रहा था। और देखिए स्टीयरिंग एंड जो क्या था, स्टीयरिंग एंड वो ये है जो कि मैं लूज करके इसको बाहर निकाल रहा हूँ। ये स्टीयरिंग इसको हब को मूव करता है, जब भी हम ऊपर स्टीयरिंग व्हील को घुमाते हैं तो ये आगे और पीछे टर्न होता है। इसमें अगर प्ले होगी तो स्टीयरिंग अपने आप वाइब्रेट करेगा, इधर उधर आएगा। ये देखिए ये मैंने निकाला और इसको जितना हार्ड होना चाहिए लगभग ही उतना अभी है, और इसको चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब ये जो ब्रेक पिस्टन है इसको थोड़ा सा मैं पीछे करूंगा स्क्रू ड्राइवर की मदद से और धीरे धीरे इसको प्रेस करूंगा तो पीछे चला जाएगा। ये इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि मुझे कैलिपर खोलना है और इसकी ब्रेक की कंडीशन मुझे चेक करनी है, कैलिपर पिन और ब्रेक पैड्स।
इसको खोलना बहुत ईजी है, इसको तो आप अपने घर पे खोल ही सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। कैलिपर खोल के आप ब्रेक पैड वगैरह चेंज करना चाहो तो ब्रेक पैड भी चेंज कर सकते हो। सिंपल दो बोल्ट होते हैं और ब्रेक पैड, ब्रेक पैड सिर्फ चेंज करना होगा तो आपको ये एक ही बोल्ट खोलना होगा और इसको ऊपर उठा देंगे तो यहाँ से आप ब्रेक पैड का एक्सेस ले सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं। लेकिन मुझे क्या करना है, मुझे ये पिन बाहर निकालनी है। तो पिन बाहर निकालनी है तो मुझे इसको पूरा खोलना पड़ेगा। तो ये ऊपर के मैं दूसरा जो बोल्ट है इसको भी खोलूंगा और इसको खोल के यहाँ इसको पहले पीछे कर लेता हूँ और ये बोल्ट खोलूंगा। बोल्ट खोल के अब ये क्या होगा, कैलिपर हमारा एक ये अलग हो जाएगा। और कैलिपर को खोल के कभी भी ऐसे ही नहीं छोड़ना है, क्यों? क्योंकि इसको एक सेफ पॉइंट पे हमें लगाना होगा। दिखाता हूँ कैसे लगाता हूँ। तो ये देखिए एक वायर है, ये वायर मैं दोनों साइड से इसको मोड़ लूँगा। ये मोड़ के मैं एक थोड़ा सा हुक बना लूँगा। हुक इसलिए बनाऊंगा क्योंकि मुझे इस सेफ पॉइंट पे इसको कैलिपर को लटकाना है। अगर मैं इसको सेफ पॉइंट पे लटकाता नहीं हूँ तो होगा क्या कि जो इसमें सप्लाई आ रही है पाइप की, वो पाइप कई बार डैमेज हो जाता है। और कई बार होता भी ऐसा है कि काम करते हुए वो पाइप डैमेज हो गया, तो इसलिए वो डैमेज होने के चांस हट जाएं, इसके लिए इसको पहले ही सेफ पॉइंट पे हम इसको हटा देंगे। हटाने के बाद ये कैलिपर पिन है और यही होती है नॉइज़ की वजह जो कैलिपर से आती है। जब ये पिन कट जाती है तो फिर इसमें नॉइस आने लग जाती है, और या फिर इसका लुब्रिकेट खत्म हो जाए तो फिर वो ज़्यादा रिस्की हो जाता है, व्हील गर्म हो जाता है, ब्रेक पैड्स ख़राब हो जाते हैं। तो इनका भी इलाज करूंगा मैं, इन पिन्स का भी क्या करना है मुझे। और ब्रेक पैड को रिमूव करूंगा। ब्रेक पैड अभी कितने हैं, अभी ठीक ठाक हैं, लेकिन हाँ इनको साफ़ करना भी पड़ेगा मुझे। और कई बार कैलिपर पिन के साथ की गई गलती भी हमें महंगी पड़ जाती है और वो हमारे ब्रेक पैड्स को ख़त्म कर देती है। फिलहाल ऑलमोस्ट ये सारे पार्ट्स तो मैंने एक तरफ खोल दिए हैं और अब मैं चलता हूँ इसके दूसरी साइड में, यानी कि इस तरफ। इस तरफ के भी सारे पार्ट्स मैं यही खोलूंगा और चेक करूंगा नॉइस का रीज़न कहाँ था और क्या-क्या चीज़ इसमें मैं रिप्लेस करने वाला हूँ, वो आपको मैं दिखाऊंगा इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। और अगर लाइक बनता हो तो लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को। जल्दी मिलूंगा आपसे इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thanks for watching.